उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को कहा कि कोरोना के चलते अनाथ हुए बच्चों को उनकी सरकार हर एक महीने चार हजार रुपए का आर्थिक मदद देगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार ये राशि बच्चों के बैंक खाते में सीधे ट्रांसफर करेगी। राज्य सरकार ऐसे बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था के लिए भी काम कर रही है। यूपी के सीएम ने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान अपने पति को खोने वाली महिलाओं के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है। सीएम योगी ने कहा कि कोरोना महामारी की वजह से जिन बच्चों के माता-पिता की मौत हो गई है, उन बच्चों को सरकार आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। ऐसे अनाथ हुए बच्चों के बैंक खाते में राज्य सरकार हर महीने चार हजार रुपए भेजेगी। इसके अलावा इन बच्चों की मुफ्त शिक्षा देने के लिए सरकार कदम उठाएगी। तो कोविड से अनाथ हुए बच्चे और विधवा महिलाओं के लिए योगी सरकार का बड़ा ऐलान सामने आया है। आपको बता दें कि इससे पहले भी कोरोना से अनाथ हुए बच्चों से सीएम योगी ने गोरखपुर में मुलाकात की थी। तब भी सीएम योगी ने कहा था कि चिंता मत करो, मैं हूं ना। और अब सीएम योगी का ये बड़ा ऐलान कोरोना पीड़ितों को राहत देते हुए कि अनाथ हुए बच्चों को हर महीने चार हजार रुपये मिलेंगे। इसके अलावा विधवा महिलाओं को भी पेंशन दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार ये राशि बच्चों के बैंक खाते में सीधा ट्रांसफर करेगी। आपको बता दें, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि विकास की योजनाओं पर हर गरीब का हक है। जनप्रतिनिधि चुने जाने पर विकास की योजनाएं हर गरीब तक पहुंचती है। उन्होंने कहा कि सरकार तो पहले भी थी, पैसा भी था, लेकिन तब अराजकता थी, पैसों का बंटर बांध होता था। आज सिस्टम वही है, केवल चेहरे बदले हैं, तो आम जन को योजनाओं का लाभ मिल रहा है। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये बड़ा ऐलान किया है कि कोरोना के चलते अनाथ हुए बच्चों को उनकी सरकार हर एक महीने चार हजार रुपए की आर्थिक सहायता देगी। सीएम योगी का कहना है कि सरकार ये राशि बच्चों के बैंक खाते में सीधा ट्रांसफर करेगी। साथ ही अनाथ बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है। यूपी के सीएम ने कहा कि कोरोना के दौरान अपने पति को खोने वाली महिलाओं के लिए भी सरकार काम कर रही है। आपको बता दें कि कोरोना काल में कई ऐसे बच्चे हैं जिनके सर से माता-पिता का साया उठ गया है। अब वो बच्चे बेसहारा है, उन्हें मदद की ज़रूरत है और ऐसे में यूपी सरकार अनाथ बच्चों की मदद के लिए आगे आई है। अब सरकार हर एक महीने उनके बैंक खाते में सीधा चार हजार रुपये ट्रांसफर करेगी। तो सीएम योगी की सराहनीय पहल है जिससे अनाथ हुए बच्चों और विधवा महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने की उम्मीद है।
इसके अलावा इन बच्चों की मुफ्त शिक्षा देने के लिए भी सरकार कदम उठाएगी। तो कोरोना पीड़ितों को बड़ी राहत दी है यूपी सरकार ने। अनाथ हुए बच्चों को हर महीने चार हजार रुपये सरकार देगी। ये राशि सीधा बच्चों के बैंक खाते में ट्रांसफर होगी। इसके अलावा बच्चों की शिक्षा के भी इंतजाम किए जाएंगे। आपको बता दें कि सीएम योगी का ये भी कहना है कि कोरोना महामारी के दौरान अपने पति को खोने वाली महिलाओं के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है। सीएम योगी का कहना है कि कोरोना महामारी की वजह से जिन बच्चों के माता-पिता की मौत हो गई है, उन बच्चों को सरकार आर्थिक सहायता प्रदान करेगी। ऐसे अनाथ हुए बच्चों के बैंक खाते में राज्य सरकार हर महीने चार हजार रुपये भेजेगी। इसके अलावा इन बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने के लिए भी सरकार कदम उठाएगी। आपको बता दें कि कुछ हफ्तों पहले भी सीएम योगी ने गोरखपुर में कोरोना से अनाथ हुए बच्चों से खुद मुलाकात की थी। तब भी सीएम योगी ने उन्हें आश्वासन दिया था। सीएम योगी ने कहा था कि चिंता ना करो, मैं हूं ना, सरकार आपके साथ खड़ी है। तो लगातार सीएम योगी अनाथ हुए बच्चों और विधवा महिलाओं की मदद करने के लिए आगे।